फ्रेंड्स, मैं विकास और आप देख रहे हैं Befikre. एंड थैंक you friends आप लोगों के सपोर्ट के लिए और आप लोगों के कमेंट्स के लिए, जिससे हम लोग कुछ अपनी ग्रोथ को कुछ बढ़ा पाए। एंड जो आज का टॉपिक होने वाला है वो भी immune app से रिलेटेड होने वाला है, because मेरे पास काफ़ी लोगों के कमेंट्स आए एंड वो लोग कहना चाहते थे कि immune app पे उनका पासपोर्ट नहीं आ रहा, तो उसको कैसे अपडेट किया जाए। और सेकेंड थिंग, कुछ लोगों का passport number change हो गया है because उन्होंने उनका नया पासपोर्ट आ गया है, तो उसे अपडेट कैसे किया जाए। तो इस वीडियो में ये दोनों क्वेश्चंस के सॉल्यूशंस को डिस्कस किया जाएगा और बताया जाएगा कि आप अपने पासपोर्ट को immune app पे कैसे अपडेट कर सकते हैं। सो, अगर आप अपने immune app पे PASSPORT NUMBER को अपडेट कराना चाहते हैं या फिर आपका immune app पे जो PASSPORT NUMBER नहीं आ रहा तो वो कैसे करेंगे, तो उसके लिए आपको फिजिकली जाना पड़ेगा। कहाँ पर? Vaccination centre Mishref, hall number five. वहाँ पर सपोर्ट डेस्क है या हेल्प डेस्क है, वहाँ पर जाके आपको अपने डॉक्यूमेंट्स दिखाने पड़ेंगे, अपना civil id, अपना PASSPORT NUMBER, ये सब कुछ दिखाना पड़ेगा, उनको देना पड़ेगा। एंड then वो सिस्टम में आपके पासपोर्ट को अपडेट कर देंगे या फिर आपको अगर चेंज कराना है तो वो कर देंगे, बट इसके लिए आपको जाना पड़ेगा। अब अगर आपने ये भी क्वेश्चन किया था कि आप अगर इंडिया में हैं और आपको ये करना है तो कैसे करेंगे, तो इसके लिए आप क्या कर सकते हैं, अपने किसी फ्रेंड्स या रिलेटिव को भेज सकते हैं, साथ में आप एक डॉक्यूमेंट भेज दें कि ये मैं इंडिया से बाहर हूँ, मेरे बिहाफ पे ये जो मेरे फ्रेंड है he will be representing me, और उसके साथ अपने डॉक्यूमेंट, civil id, passport भेज दीजिए, फोटोकॉपी भेज दीजिए, और वो वहाँ जाके आप जो वहाँ पे ऑफिसर होंगे इंचार्ज उनको बता सकते हैं आपका केस कि सर ये मेरा डॉक्यूमेंट है, ये मेरे फ्रेंड का डॉक्यूमेंट है, साथ में ये लेटर है, उनके बिहाफ पे मैं आया हूँ, और ये civil id, ये PASSPORT NUMBER है, ये अपडेट करना है immune app पे, ये दिखाई नहीं दे रहा। डेफिनेटली वो लोग आपकी रिक्वेस्ट को ले लेंगे और immune app पे वो लोग अपडेट कर देंगे और कुछ ही दिनों में आपके immune app पे जो PASSPORT NUMBER है वो रिफ्लेक्ट होने लगेगा। सो, ये प्रॉब्लम को आप लोग इस तरीके से फिक्स कर सकते हैं, क्योंकि मेरे पास काफ़ी सारे लोगों ने कमेंट्स किया और उन्होंने बोला कि एक प्रॉब्लम ये आ रही है कि immune app पे सब कुछ रजिस्टर हो गया, सब कुछ सही हो गया, बट सर PASSPORT NUMBER नहीं आ रहा, तो क्या ट्रैवल करने में हमें प्रॉब्लम आ सकती है या नहीं। बेसिकली यार हमें नहीं पता कि ट्रैवल करने पे आपको प्रॉब्लम आएगी या नहीं, बट मैंने ये सोचा कि चलो एक सोल्यूशन ढूंढते हैं कि अपडेट कैसे किया जाए। तो मेरे को किसी व्यूअर्स ने कमेंट्स करके बताए कि sir this is the solution, उन्होंने भी ऐसी अपडेट किया है वहाँ जाके कस्टमर सेंटर में जो ऑफिसर इंचार्ज थे उनको ये डॉक्यूमेंट्स देके, तो आप लोग भी वहाँ जा सकते हैं। अच्छा, एक और क्वेश्चन था कि जो मिश्रिफ जो वैक्सीनेशन सेंटर है वो फ्राइडे को खुला होता है या नहीं। डेफिनेटली फ्राइडे को ये नहीं खुला होता, ये वीकडेज पे खुला होता है और इसका टाइम है नाइन टू फाइव। तो सुबह नौ बजे या से लेकर शाम को पाँच बजे तक ये खुला रहता है, तो आपको इसी टाइम पे वीकडेज पे जाना है। सो, ये एक और सवाल था, डेफिनेटली आप लोग वहाँ जाके ये चीज़ कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स प्लीज़ हम लोगों को फॉलो कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और हम लोगों को आपके सपोर्ट की बहुत बहुत ज़रूरत है, बिकॉज आपका अगर सपोर्ट मिलता रहेगा तो मैं इसी तरीके से नए नए वीडियोस बनाता रहूँगा, जो भी टॉपिक्स आप लोगों को चाहिए उस टॉपिक्स पे। सो डेफिनेटली हमें अच्छा लग रहा है इस टाइप के टॉपिक्स पे आपके लिए वीडियो लाने के लिए भी, और प्लीज़ हम भी चाहते हैं कि आने वाले टाइम पे हम लोग आपके लिए और नए नए वीडियोस लेके आए। और प्लीज़ हमें सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए एंड एक बारी और मैं आपको थैंक्स करना चाहता हूँ, जिस तरीके से आप हमें प्यार दिखा रहे हैं उसी तरीके से प्यार दिखाते रहे। तो thank you and bye from the Vikas Befikre.